नमस्कार मैं कित कुमार एक वफिट साब सभी के लिए करके आ गया हूँ मंडी भाव तो आई आज जानते हैं कि मंडीयों में क्या भाव है आज दिनानक है 21 दिसम्बर 2022 और समय लगभग 12 बजने वाले है तो 12 बजने तक की रिपोर्ट देखते हैं कि मंडियों में क्या हल चल रही है और क्या रहा है बाजार सबसे पहले हम खोलेंगे अपना इस फसल सलाई एप को इसमें हम डालेंगे अपना मंडी भाव चलते हैं अनाज में और देखते हैं धान के भाव तो जैसा कि हम देख रहे हैं सिर्षा मंडी में 1401 का है 4511 रुपए पीबी एक का है 4270 1509 का है 49478 का है 4060 1121 का है 4050 रुपए अगर आपको ऐसे ही मंडी भाव जाननी है तो यह जो हमारा आयाप है बहुत निम्तम नाम है 50 रुपए में 1 महिने 300 रुपए में 6 महिने और 500 रुपए में एक साल के लिए पूरा कोमेडिटी का तो जैसे कि हमने पहले धान देख लिए अब देख लेते हैं गेहूं का तो गेहूं में जो मतुरा में यूपी लेंग के जो माल है उसमें 2831 रुपए जिसमें 10 रुपए की बढ़ोतरी हुई है वह हम MP लेंग के बात करें तो उसमें 2831 रुपए जिसमें में कोई बढ़ोतरी देखने को नहीं मिल रही है गंज वसोदा में हम देखे सुनेहरा का वहाव 237 रुपए और सरबती का बात करें तो बैगों की आवक हुई है वह मिल्क वालिटी में हम बात करें तो पचीस सो रुपए एवरेज टुकडी की बात करें तो पचीस सो साथ रुपए इसके बाद हम बात करें पटना में मिल डिलिवरी की तो 2900 रुपए जैपूर में 2720 जोधपूर में 2700 उद्यपूर में 2725 अमरिस्तर में 2700 रुपए इस तरीके से रोजना के हमारे मंडी भाव आते हैं इसके बाद हम देखना चाहें तो इसमें चावल गेहूं मक का बाजरा जोव जुआर हर्च किसी के भाव आते हैं चलिए आज हम देखते हैं डलहन के बाहव दलमन अगर हम बात करें चनने में भाता पारा के जो बहाव है 4550 रुपए जोधपूर में दाल सोटक्स का भाव हैं 58500 रुपए नन जोटक्स का भाव हैं 56 रुपए सूखा सब्सक्राइब करें तो यह उड़त के भाव है यहां विजयवाड़ा में पॉलिश के भाव है बीना पॉलिश के हैं 7000 रुपए जोतपुर दाल में मोगर सफेद के भाव है पॉलिश के भाव है बाव जानने के लिए देख सकता है जैसे कि इसमें सर्सोल सोयाबीन अरंडी मुंफली तील अलसी बीन सभी के भाव आपको मिलेंगे मसालों में अगर हम देखना चाहे तो लालमिश धन्या इलाइची जीरा हल्दी अजवाइन मेथी काले मिर्च अद्रक हर किसी के भाव आपको यहां पर देखने के मिलेंगे सबजियों में बात करें तो ने अन्य सबजियों के आपके लगभा लगव सब्सव भाव मिलेंगे वहीं गरमफल में बात करें है उसके बाद अगर आपको पसंद आता है तो आपकी इसकी पेमेंट करें और इस एप को जल जल डानलोड करके इसका लाव उठाएं तब तक के लिए धन्यवाद